लास्ट वीडियो में काफी बच्चों ने बोला कि भाईया कंपार्टमेंट एक्जाम को लेके काफी ज्यादा डीटेल्ड इस्ट्राइटजी बनाने के लिए और आज मैं तुम्हें कंपार्टमेंट एक्जाम का लेवल उसमें कैसे प्रिपेर करना है सब कुछ काफी डीटे इतने बातों में तुम समझ जाओगे कि how you have to prepare ठीक है देखो कंपार्टमेंट एक्जाम में सबसे पहला आपना ये टार्गेट मत रखना that you have only to pass तुमको सिर्फ पास नहीं करना है ठीक है तुमको पास नहीं करना है ये चीज़ अपने दिमाग में डालो you have to score सबसे पहली ब 12% बढ़ा सकते हो यार अपने अभी के current percentage से अगर कंपार्ट वाले subjects को हटा दो तो ये बहुत बड़ा एक margin तुमरे ले के आ सकता है तो take it as a second chance इसको second chance की तरह treat करो compartment exam को आप second chance की तरह treat करोगे तो ये आपको बहुत ही जादा आगे लेके जाता है ठीक है compartment exam की त्यारी करना बहुत ही जादा असान होता है सबसे पहली बात जो मैंने last वीडियो में बताए थी कि जो board का paper का level होगा वो किसी भी तरीके से change नहीं होगा जो आपका 2023 के boards में जिस प्रकार का paper आया है आपका सेम प्रकार का question paper इस compartment exam में भी बनेगा अगर आप चाहो तो compartment exam के previous year questions देख सकते हो गूगल पे easily available है टेलिग्राम पे easily available है आप वहाँ से उसको देख सकते हो और आपको एक idea मिल जाएगा कि yes this is same हाँ बहुत सारे ऐसे compartment exam के previous year question आपको देखने को मिलेंगे जिसमें कि आपके बहुत ही comparatively low level के questions आते हैं और उसका main reason यह होता है that CBSE wants to pass everyone लोगों के अंदर एक छोटी से misconception आ गई है कि CBSE लोगों को fail करना चाहती है compartment में बच्चों को fail करना चाहती है ऐसा बिलकुल भी नहीं है CBSE compartment में हर बच्चों को pass करना चाहती है that's why जो question का level होगा काफी सारे ऐसे question तुमको देखेंगे जो कि तुम अगर normal एक one shot वीडियो भी देखके जाते हो तो तुम उसको बना के आ सकते हो but पढ़ना कैसे है मैं समझाता हूँ but before moving ahead in this video मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप सभी लोगों के लिए CLAT के printed mocks available है जिसमें आपको 10 sectional mocks और 10 full length mocks देखने को मिलेंगे आप इन सभी का access कर सकते हो अगर आपके पास iconic subscription ह 9 months से जादा का या फिर plus subscription है also मैं आपको बता दू कि May 2023 का जो test series calendar है वो आप अपने screen पर देख पा रहे हो इसमें बहुत सारे ऐसे mocks है जो कि बिलकुल free mocks है जो कि आप देखे अपने CLAT और other law exam के practice कर सकते हो और बहुत ही limited record है यार जो plus वालों बच्चों के लिए लेकिन ज इन सभी के लिए आपका foundation batch launch हो चुका है जिसका नाम है level of batch यह आपका May 18 से चालू है और साथी में बता दू कि the Warriors batch आपका यह भी आपका बहुत ही बढ़िये से आपके लिए बनाया गया है for your class 2024 इसके राबा बता दू जो भी ऐसे students है या फिर जो भी आपके सीनियर जीन को प्रिकमेंट कर सकते हो जो कि CUET PG दे रहे है for D.U.L.L.B. आपके लिए भी 30 days का एक course है जो कि active है with our top educators और यह सारे के सारे batches का access आप प्लस या iconic subscription के तुरू कर सकते हो और आपको मैं बता दू कि इस बात से confuse मत होना कि आपको हर batch को अलग-अलग खरते की जरूत है not at all आप ए प्रिकार अपने पढ़ाई को तुमको पता होना चाहिए कि तुम्हारे पास कितना समय बचा है जुलाई में तुम्हारे compartment exam उसको बहुत limited करके तुमें एक schedule बनाओ schedule in the sense की सबसे पहली बात है कि अभी दिन के 12 से 14 गंटे minimum पढ़ो अब तुम बोलो के भईया 12 से 14 गंटे क्यों पढ़ू एतना तो मैं boards की समय भी नहीं पढ़ा था बट एक चीज़ याद रख लो कि अभी तुमको अगर आगे निकलना है अगर तुमको अभी actually में अपना compartment compartment फोड़ना है तो अभी खुझ से ही पढ़ना पड़ेगा कोई भी batches या कुछ भी ऐसा बकवास लेकर कोई मतलब नहीं है वो कुछ नहीं करेगा वो बस तुम्हाय time pass होगा उससे ठीके मैं एक चीज़ बता देता हूँ अभी तुम्हें कोई भी batches ठीके बहुत सारे लोग batch moderate chapter में बहुत सारे ऐसे let's suppose तुम्हारा chemistry में लगा है come part just go up with physical and organic तुम्हारा काम हो जाएगा अगर तुम्हारा physics में लगा है come part तो physics में बहुत सारे ऐसे chapter है especially अगर तुम बात करो part 2 वाले book में जिसमे light, ray, optics, wave, optics यह सारे chapters है वो सारे comparatively बहुत easy है to score ठीके एक चीज़ में ब whenever you are watching a one shot, एक चीज़ remember रखना, एक चीज़ याद रखना कि तीन घंटे से जादा का होना चाहिए one shot, तीन घंटे से कम का कोई सा भी वीडियो जो है YouTube पे वो detailed नहीं है, मैंने check कर लिया है, तीन घंटे minimum उसका length होना चाहिए, तब आपको इतना enough detail मिल जाएगा कि आप 12 के board exam को clear कर पाओ, ठीक है, अगर आपको लगता है 12 के board exam को एक डियर घंटे के one shot से clear किया जा सकता है, तो ये बिल्कुल गलत है, आप उसको revision perspective से, last day perspective से देख सकते हो, बट अगर आप उसको scratch से पढ़ने के लिए देख रहे हो, तो मैं आपको बता देता हूँ, आपको one shot देखन करते हो ना, पहली बात कि चीज़े memory, words, memory में है, साड़ी चीज़े जल्दी recite होगी, जल्दी याद होगी, और थोड़ा सा वो relevance ही लगेगा, ठीक है, वो video नहीं था जिसके करन तुम fail हुए, तुम्हारा practice नहीं था जिसके करन तुम fail हुए, अब main concentration करो, उस 60%, question के जो 60% part है थोड़ी वाला part है, उस पे concentration करो, कि थोड़ी मेरे को successfully पूरी की पूरी निकाल लेनी है, 42, 45 marks की थोड़ी easily निकालेंगे, उसके अलावा जो भी चीज़े हैं, उसके लिए अलग से हम लोग questions बनाएंगे, और वो भी सिर्फ previous year question और NCIT के examples बनाओगे, काम हो जाएगा, ठीक ह एक चीज़ बहुत important बता देता हूँ, अगर तुम 12th के बच्चे हो और तुम्हारा physics में लगा है, compare तो derivation अच्छे से करके जाओ, ठीक है, बहुत सारे आएंगे, अडाम से अच्छा कासा आ जाएगा, और अगर अच्छे से तुम उसकी one shot देख लोगे, तो MCQs भी बनिया बना लोगे, chemistry के बच्चे हो तो organic और physical को मत छोड़ना, keep educating yourself करके एक channel है, वहाँ से पढ़ लेना, और अगर तुम maths में तुम्हारा compartment लगा यार, तो maths daddy करके एक channel है, वहाँ से पढ़ लेना, ये तीन जगा से पढ़ सकते हो, especially अगर maths में लगा है, तो please दुबारा बता रहा ह दुबारा से वही calculus के पीछे सरमत पटकना, calculus को छुड़ा के जो भी है तुम्हारा chapter matrices, determinant, relation function, inverse ego, probability, linear programming, जितने भी अलग-अलग chapters है, इनको पहले करो, इनको करोगे तो तुम्हारा एक अच्छा 35 मर्क का preparation हो जाएगा, क्योंकि ये score करना easily होता है, इसके अलावा उसके बाद calculus में उतर के differentiation को अच्छे से कर लो, integration थोरा समवे लगता है समझने के लिए, इसलिए पहले इतना करके देखो, उसके बाद calculus पे बढ़ना, ठीके, एक चीज़ मैं important दी बताता हूँ, compartment exam में तुमको pass नहीं होना है, तुमको maximum score करना है, बस ये चीज़ अपने दिमाग में ले अब कर सकते हैं कम से कम समय में, तो अभी उस पे focus करेंगे हम लोग, ठीके, और maximum score करने पे focus करेंगे, किसी भी तरह के परिशानी problem हो, comment section में लिखे न, we will make a video on that, और compartment exam वालों के साथ हम यहाँ पर खड़े हैं, subscribe करके bell icon ज़रूर दबा देना, we are with you, हम लोग यहीं खड़े ह बिलकुल तुमारे साथ, तब तक लिए अपना ख्याल रखना, जय हिंद, वंदे मातरम